नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। आज की डेट में आपको बताने वाले हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कि आईटी एग्जाम में बार-बार रिपीट हो रहे हैं और जितने भी छात्र एग्जाम देने गए थे उन्होंने बताया सर ये क्वेश्चन पूछा गया है और वही क्वेश्चन जब मेरे पास डबल आ रहा था तो मैंने सोचा इस पर क्यों ना एक वीडियो बना दिया जाए ताकि जो भी छात्र अभी एग्जाम देने नहीं गए हैं उनको ये समझ में आ जाए कि ऐसे क्वेश्चन बार-बार पूछे जा रहे हैं और इन क्वेश्चनों को एक बार ज़रूर देख कर जाएँ। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और ये क्वेश्चन ITI 2nd year के छात्रों के लिए मैं आपको पहले ही बता दूं, किसी भी ट्रेड से आप आईटीआई कर रहे हैं, यदि आप ITI 2nd year का एग्जाम देने जा रहे हैं सीबीटी, तो इन क्वेश्चनों को एक बार जरूर देख कर जाइएगा। जैसे कि पहला क्वेश्चन इसमें है पीपीई मीन्स, मतलब कि पीपीई का मतलब क्या है, मतलब पीपीई का पूरा नाम क्या होता है। तो पीपीई का पूरा नाम होता है साथियों पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट और यहाँ पर जो दिया गया ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, तो बी ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली समस्या और समाधान के लिए कुछ उपकरणों का उपयोग करती है, निम्नलिखित में से कौन इनमें से एक नहीं है। बाकी यहाँ पर सभी ऑप्शन सही होंगे, इसमें एक ऑप्शन सही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है उनमें एक नहीं है, तो उनमें जो नहीं है आप सभी ऑप्शनों को पढ़िए, जैसे कि फिश बोन आरेख और बी ऑप्शन है फाइव डी और फाइव एस तरीके, और सी ऑप्शन है फोर डी और फोर एस तरीके, और डी ऑप्शन है काइजन सिद्धांत। तो साथियों इसमें जो नहीं है वो आपका आएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि फोर डी और फोर एस तरीके। सी ऑप्शन साथियों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें पूछा गया था कि सोशल मीडिया में हम अपनी भावनाओं और भावनाओं को व्यक्त करने के लिए यहाँ पर आपका खाली स्थान है पर उपयोग करते हैं। तो ये जो खाली स्थान है इसमें क्या भरा जाएगा, जैसे कि इमोजी, बी ऑप्शन इशारों, सी ऑप्शन आंख से संपर्क और डी ऑप्शन शारीरिक हलचल। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इमोजी का उपयोग करते हैं। मतलब कि आप किसी के व्हाट्सएप के जरिए आप किसी से आप संपर्क करना चाहते हैं, आप हैप्पी का इमोजी लगाते हैं, आप ये सैड का इमोजी लगाते हैं, तो उसी चीज़ को यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए, ये भी क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हुआ है, इसी साल जुलाई मंथ में जो एग्जाम हो रहा है इसमें ही कई बार यहाँ पर देखने को मिला है। पूछा जा रहा है कि जब हम विशेष परिस्थितियों में या विशेष लोगों के साथ दृढ़ता से महसूस करते हैं या प्रतिक्रिया करते हैं तो हम अपने खाली स्थान का उपयोग करते हैं, भावनाओं का, या बी ऑप्शन है स्वास्थ्य का, या पैसे का, या कोई नहीं। तो सबसे ज़्यादा जो व्यक्त होता है वो यहाँ पर भावनाओं का यहाँ पर व्यक्त होता है। किसी से आप हाल चाल पूछते हैं, उसके बारे में आप जानकारी लेते हैं, क्या हाल चाल है, कैसे हैं, ठीक ठाक है। तो ये सभी जो चीज़ें आती है भावनाओं के अंतर्गत आती है। तो ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि जब हमारे साथ कुछ अच्छा होता है तो हमें लगता है, आगे खाली स्थान है चिढ़ा हुआ, बी ऑप्शन गुस्सा, सी ऑप्शन क्रोध जैसी नकारात्मक भावनाएँ और डी ऑप्शन खुशी जैसा सकारात्मक। तो देखिए जब हमारे साथ कुछ अच्छा होगा तो जब अच्छा होगा तो हम खुश होंगे, तो हम कह सकते हैं कि सकारात्मक भावनाएँ आती है, ये आपका खुशी का माहौल होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। काफ़ी यहाँ पर लॉजिकल क्वेश्चन पूछा जा रहा है जो आपका जो है यहाँ पर पर्सनल चीज़ों से आपका बिल्कुल मेल खाता है, जैसे कि आप यहाँ पर व्यक्तिगत रूप में एक दूसरे को जानने के लिए प्रयास करते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, स्वपरिचय में खाली स्थान के बारे में बुनियादी जानकारी शामिल है, जैसे कि शैक्षणिक, बी ऑप्शन पारिवारिक पृष्ठभूमि, सी ऑप्शन रुचियां, डी ऑप्शन है ऊपर के सभी। तो साथियों ऊपर यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए ये सभी ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। शैक्षणिक, पारिवारिक पृष्ठभूमि, तो ये आपका रुचियां जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि स्व परिचय में आपका सब कुछ यहाँ पर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन साथियों इसमें पूछा जा रहा है कि अपने आप के लिए या अपने आप के एक त्वरित सारांश को खाली स्थान कहा जाता है। ए ऑप्शन गुस्से वाला स्वर, बी ऑप्शन आसान भाषण, सी ऑप्शन एलिवेटर पिच और डी ऑप्शन है भावनात्मक बात। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा option number C elevator pitch. C option हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अब तक इस परीक्षा में दो बार रिपीट हो चुका है, जिसमें पूछा जा रहा है कि लिंक्डइन के कुछ लाभों में शामिल है, जिसे कि किसी के बायोडाटा या पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बी ऑप्शन है प्रबंधों और नियोक्ताओं को काम पर रखने के लिए जोखिम प्राप्त करें। सी ऑप्शन है नेटवर्किंग और डी ऑप्शन है ऊपर के सभी। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। ऊपर के सभी जो ऑप्शन दिए गए ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें है जिसमें कहा जा रहा है कि सकारात्मक प्रक्रिया है, जिसे कि ए ऑप्शन गुड मतलब कि अच्छा, बी ऑप्शन है उत्साहजनक, सी ऑप्शन है उनकी ताकत को समझने में मदद करता है और डी ऑप्शन है ऊपर के सभी। तो साथियों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऊपर के सभी ऑप्शन क्या हैं, बिल्कुल सही है, मिला लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि घर पर परिवार के सदस्यों के बीच बातचीत या कर्मचारियों के बीच आकस्मिक बातचीत है। ए ऑप्शन औपचारिक संचार, बी ऑप्शन विचार विमर्श, सी ऑप्शन कोई नहीं, डी ऑप्शन अनौपचारिक। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जिसे अनौपचारिक के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अपने नियुक्ता, साक्षात्कारता, पर्यवेक्षक और अन्य लोगों को टेलीफोन कॉल करना खालिस्तान का एक उदाहरण है। ये किस तरह का उदाहरण है? जैसे कि ए ऑप्शन अनहक का संचार, बी ऑप्शन साक्षात्कार, सी ऑप्शन मौखिक संवाद और यहाँ पर डी ऑप्शन है ऊपर के सभी। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी मौखिक संवाद। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि ITI प्राचार्य से मनोज को बुलाया। ITI प्राचार्य ने मनोज को बुलाया। खाली स्थान यहाँ पर आपका यहाँ पर है और आगे कहा जा रहा है क्वेश्चन में प्रधानाचार्य ने सीटीएस परीक्षा के लिए खाली स्थान हॉल टिकट खरीद दिखाने के लिए कहा, तो उस समय उनसे वो क्या कहेंगे? उसे उसका या उसे उसकी या उसका उसकी या उसे उसकी, मतलब कि संबोधन के तौर पे वो कौन से यहाँ पर भाषा का यूज करेंगे, ये आपका ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। तो वो उसमें प्रयोग करेंगे उसे उसका हॉल टिकट दिखाने के लिए कहा, मतलब कि वहाँ पे जो है क्या है वो ही है। क्या है साथियों, मनोज क्या है, मनोज एक लड़का है और लड़के के लिए हम ही का प्रयोग करते हैं और जब यहाँ पर इसका ऑब्जेक्टिव केस आता है साथियों तो उसका के लिए हम हिज का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन यहाँ पर लंबा है, जिसमें पूछा जा रहा है कि टेबल, तार, सॉकेट, केबल, हथौड़े, कील, पाइप, मोटर, रेफ्रिजरेटर, ये किसके उदाहरण है? ए ऑप्शन का काई वाई के शब्द, बी ऑप्शन सर्वनाम, सी ऑप्शन वर्ण करने वाले शब्द और डी ऑप्शन नामकरण शब्द। तो ये जो आपका होगा नामकरण, जैसे कि हथौड़ा है तो आप इसको क्या कह सकते हैं, एक नाम के द्वारा आप इसको इंडिकेट कर सकते हैं कि जो सामने है वो उसको हम हथौड़ा बोलते हैं, या आगे जो यहाँ पर सामान है उसको कील बोला जाता है। तो जो भी यहाँ पर सामान होगा उसको इंडिकेट करने के क्या है, एक से यहाँ पर शब्द है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक साक्षात्कार के संदर्भ में खाली स्थान अभिवादन का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि ए ऑप्शन औपचारिक, बी ऑप्शन अनौपचारिक, सी ऑप्शन अनुकूल, डी ऑप्शन कोई नहीं। तो साथियों यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, जिसे औपचारिक के नाम से जाना जाता है। ए ऑप्शन आपका क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे देखिए साथियों अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि मनुष्य स्वभाव से खाली स्थान है, यह खाली स्थान आदतों की खेती है जो एक बेहतर इंसान बनाती है। जैसे कि ए ऑप्शन उत्तम और अच्छा, बी ऑप्शन है उत्तम शक्ति, सी ऑप्शन है अपूर्ण अच्छा, डी ऑप्शन है अपूर्ण कमजोर। तो साथियों यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, अपूर्ण अच्छा, ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन आपका कई बार रिपीट हुआ है, जिसमें पूछा जा रहा है कि स्पोकन कम्युनिकेशन न केवल खालिस्तान बल्कि खालिस्तान भी है, जैसे कि मौखिक औपशाब्दिक है या बोलना लिखना, या सी ऑप्शन है बोलना औपचारिक, या डी ऑप्शन है लेखन अनौपचारिक। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए मौखिक अशाब्दिक। ए ऑप्शन आपका क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि मोहल्ले में पानी की किल्लत है, क्षेत्र है, ए ऑप्शन प्रदूषित है या शोर या सूखा या असमतल। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ड्राई, मतलब कि सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूखा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है कि किसी स्थान पर किसी व्यक्ति या वस्तु के खाली स्थान व्यवहार और खाली स्थान की स्थिति पर्यावरण कहलाती है, प्रभावित या विकसित या प्रभाव या विकास या प्रभावित या विकास या प्रभावित व विकसित। तो साथियों यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर प्रभाव और विकास। तो ये था साथियों आज की डेट में जो कि एग्जाम में सबसे ज़्यादा यहाँ पर रिपीट हुए हैं, जो कि आईटीआई छात्रों ने बताया, और ये क्वेश्चन आपको बार-बार देखने को मिलेंगे। तो सभी क्वेश्चन को आप रट के जाइए यदि आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो।